मेरा यूट्यूब सेटप और फ्यूचर पे थोड़ा रोशनी डालने के लिए मैंने सोचा चलो एक मज़ेदार लाइट ले लेते अब रोशनी ही चाहिए तो रंग क्यों नहीं तो मैंने अपने अउकात के अनूसर एमाजान पे कर लिया भरोसा और ये वीडियो तुम सही टाइम पे देख रहो तो मुझे पचास बर एंग्जाइटे अटक आ चुका है क्योंकि 50 वीडियोस कंप्लीट चैनल पे बस सिर्फ 6 इंचेस बाकिया अभी तो इस 50 वीडियो के खुशी में मैंने सोचा चलो कुछ अलग सा लाइट ले लेते बैक्ग्राउंड के लिए और फिर सिनेमाटिक एक्स्पिरिमेंस के लिए बट कैसा लाइट तो मैंने अपने दिमाग में बहुत सोचा और आविश्कार किया कुछ लोग उसे इंस्टाग्राम रील्स पे देखना भी बोलते है कि एक ऐसा लाइट जो आजकल की लाइट से बिलकुल अलग हो अब इस चोटी सी चीज को संसे लाइट या फिस संसे लाइट क्यों बोलते है इसका जवाब अगर एमाजन प्रोड़क्ट फोटो से दे तो यह एकदम मस्त गोल्डेनावा वाली वाइट क्रियेट करता है एकदम मस्त गोल्ड डूपता सूरत जैसा बट एक ही रंग ना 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 हमें चाहिए RGB ताकि यह मूड और इंसान की तरह रंग बदल सके अपना वह भी दूर से wireless remote 800 के अंदर अभी मुझे लग रहा है यह on हो रहा इतना ही काफी है पट जादा expectation अच्छी बात नहीं होती इसलिए मैंने expect किया था वर्ल्ट लस लाइट होगा पट जूट नहीं बोलूँगा box से निकलता ही मुझे लगा solid है remote भी भूला नहीं no missing parts बट size थोरा छोटा है adjust कर लेंगे पट फिर देखा इसका USB वाला तार भी छोटा है जिसके लिए तुम्हें लगागा वह extra वाला चीज जिससे तुम जितना खीजोगे उतना लंबा होगा extension cord और एक घुसाने वाली charging brick बस तार ही छोटा है ना adjust कर लेंगे फिर मैंने लगा के सब sit करके किया on जली नहीं बट परंपरा की साबसे remote पे थोरी फुंक्सुप वांगरू वाली engineering मारने की बाद हुआ finally मुझे लगा यह कम brightness पे हाँ तुम brightness चेंज कर सकते हो कम जादा कर सकते हो बट जो Amazon पे दिखा जा रहा था उसके आसपास भी नहीं है बट light चेंज हो रहा था बट जो specific color जिसके लिए लोग यह light लेते है जो sunset वाला warm yellow जो औरेंज इस color tone वो बिलकुल भी नहीं आ रहा था बस एक odd warm tone बहुत हलका सा वो भी बीच में और एक bold similar color का border बस हां मेबी तुम surrounding light एकदम कम कर दो तो वो ठीक लगे पर फिर भी बट कुछ color जैसे blue, purple इस type के color की intensity एकदम solid है और उस type के color पर यह सच में सही लग रहा था और एक चीज मैंने notice किया कि हर color में जो वो ring बन रहा है जो red जैसे colors में बहुत prominent लग रहा है उससे तुम बहुत creatively use कर सकते हो इसका मुंडी भी उपर नीचे होता है flexible तो म यह for the best flexibility और अगर build quality की बात करो तो यह extremely चपड़ी plastic से बना हुआ है बट अगर तुम इससे hockey खेलने का plan नहीं कर रहे हो तो यह टूटेगा नहीं solid है enough है अब आता है main चीज light की quality देखो मैंने पहले ही बोला है blue, cyan, magenta, purple इस type के colors के अलावा बाकी सारे colors बेकारी बोल सकते हो बट हां I'm pretty sure कि मैंने RGB वाला version लिया इसलिए इसका color ऐसा है अगर तुम normal वाला version जो sunset वाला ही version लोगे तो उसका normal color जो होगा वो बहुत कड़क होगा तो RGB पे दिक्कत क्यों? well RGB पे दिक्कत नहीं है यह cheap वाले जो RGB lights होते है ना चाहे हो तुम ऐसा light ले लो या फिर ऐसा जि से तुम creatively use कर सकते हो जैसे यह fade in effect यह बहुत सही लगता है कुछ चीजों पर मैंने तो यह background light के लिया था और मैंने यूज भी क्या है last video में अगर देखा नहीं है तो देख सकते हो इतना flaws होने के बाद भी actually तुम इसे बहुत creatively use कर सकते हो इसलिए मैंने इसे return नहीं किया है जैसे तुम actually practical light के साब से use कर सकते हो age light या hair light के साब से use कर सकते हो कुछ specific cinematic sim पे एकदम अलग ही तरीके से use कर सकते हो मैं भी देख रहा हो try कर रहो कुछ मज़ेदा चीजे बनाने का surface light से आएगा जरूर आएगा बट यह 800 के light से जो color change होता है wireless है light कम जादा होता है stylish है एक थ और तुम्हें अगर यह specific light चाहिए और तुम मेरे नीचे दिये हुए link पे click करके खरीदोंगे तो मुझे फूटी कौरे भी नहीं मिलेगा affiliate link नहीं है तुम कहीं से भी खरीच सकते हो पठा अगर तुम्हें exact वो sunset वाला ही look चाहिए तो मैं बोलोगा normal वाला जो sunset lamp है वो खरी सच में और उससे भी जादा मुझे फरक पड़ता है but always remember जो चीज छोटा है खड़ा है और हिलता है बहुत जरूरी नहीं है कि उससे रौश नहीं निकले